समय से समस्या दूर करने में नाकाम बिजली कंपनियों को अब बिजली उपभोक्ताओं को मुआवजा देना पड़ सकता है। कंपनियों ने विद्युत नियामक आयोग को बताया है कि अप्रैल से ही मुआवजा कानून लागू किया जा सकता है। मुआवजे की ऑनलाइन पारदर्शी व्यवस्था लागू करने के लिए पावर कारपोरेशन ने सॉफ्टवेयर तैयार किया है। ऐसे में उपभोक्ता की कोई भी शिकायत लाइनमैन से लेकर निदेशक तक के मोबाइल पर दिखाई देगी। उत्तर प्रदेश राज्य विद्युत उपभोक्ता परिषद की लगातार मांग पर फरवरी 2020 में स्टैंडर्ड्स ऑफ परफॉर्मेंस रेगुलेशन 2019 मुआवजा कानून तो बना, लेकिन अब तक लागू नहीं हुआ। अब कंपनियों ने आयोग से कहा है कि अप्रैल में ही मुआवजा कानून को गो लाइव कर दिया जाए। पावर कारपोरेशन ने विद्युत वितरण संहिता के तहत उपभोक्ता समस्याओं के मानकों पर सॉफ्टवेयर के माध्यम से ऑनलाइन सिस्टम तैयार कराया है। कारपोरेशन के मुख्य अभियंता ए के श्रीवास्तव ने बताया कि जैसे ही उपभोक्ता कोई समस्या अपने मोबाइल से हमारे कंप्लेंट सेंटर में दर्ज कराएगा, वैसे ही शिकायत लाइनमैन, अधिशासी अभियंता और निदेशक तक के मोबाइल में दिखाई देने लगेगी। उपभोक्ता को फीडबैक मैसेज मिलेगा। तय समय में समस्या न दूर होने पर उपभोक्ताओं द्वारा मुआवजा की मांग पर कंपनियों को अधिकतम 60 दिन में देना होगा। परिषद अध्यक्ष अवधेश वर्मा के मुताबिक ऑनलाइन सिस्टम होने से उपभोक्ताओं को कोई दिक्कत नहीं होगी। उन्हें आयोग द्वारा तय मुआवजा मिलेगा। मसलन मीटर रीडिंग के मामले में दो सौ रुपये प्रतिदिन, श्रेणी परिवर्तन में पचास रुपये प्रतिदिन, फर्जी बकाये को बनाए रखने में सौ रुपये प्रति चक्र, अंडरग्राउंड केबल ब्रेकडाउन पर सौ रुपये प्रतिदिन, कॉल सेंटर से रिस्पांस न मिलने पर पचास रुपये प्रतिदिन, विद्युत आपूर्ति बढ़ाने के लिए सब स्टेशन की स्थापना के मामले में पाँच सौ रुपये प्रतिदिन, नया कनेक्शन के मामले में दो सौ पचास रुपये प्रतिदिन, भार में कमी के लिए पचास रुपये प्रतिदिन, डिफेक्टिव मीटर सामान्य फ्यूज पचास रुपये प्रतिदिन मुआवजे की राशि तय है।